आम आदमी पार्टी तो अभी जीत के आई है इनका काम है जहां वो जीते और जहां दंगा ये हिंसा भड़की वहां जाके लोगों में बात करें काम करें वो कर नहीं रहे बलकि विधान सभा में मुख्यमंत्री कौन-कौन मरें उनका मजब क्या था ये बता रहे तो ये और कॉंग्रेस कल प्रेस कॉंफरेंस की सोनिया जी ने आज राष्ट्रपति के दरवाजी पर पहुंचे और वहां बीजेपी को दोस्ट देने में लगे है लेकिन मैं बताना चाहता हूं कि ये दो महिने का अंदोलन केवल नहीं है या आज दो दिन की इंसा नहीं है दो महिने से लोगों को उकसाया जा रहा है 11 दिसंबर को नागरिक्ता कानून का संशोधन हुआ 14 दिसंबर को राम लीला में कॉंग्रेस की रैली हुई उसमें सोनिया जी ने कहा या आरपार की लड़ाई है फैसला लेना पड़ेगा इस पार या उस पार सुनिया जी खुद कह रही है प्रियंका कह रही है कि लाखों को बंदी बनाये जाएगा नहीं लड़ेगा वो कायर कहलाएगा राहुल गांधी ने कहा आप डरो मत कॉंग्रेस आपके साथ है किसकी नागरिक्ता जा रही थी किसी की नागरिक्ता नहीं जानी है ये मालूम होते हुए भी जान बुझकर ऐसी गलत बयानी और डर पैदा करना ये इसकी प्रिष्ट भूमी है